आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, CHEMISTRY, PHYSICS और बायोलॉजी डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Hi everyone, यहाँ पर जो क्वेश्चन में दिया गया था कंपाउंड ए, ए जो है वो आपका क्या है, propanamide, ठीक है, is treated with bromide, ठीक है, एंड alcoholic sodium hydroxide, ठीक है, B R two plus N O H, it gives compound B. So हम यहाँ पर जो है propanamide बनाते हैं, तो propanamide क्या हो जाएगा, C H three C H two C double bond O N H two, ठीक है, this is the amide and propanamide, this is the A. और इसकी रिएक्शन अगर हम लोग B R two plus N A H के साथ करा देते हैं तो आपको जो है प्रोडक्ट मिलता है वो बी है। तो B R two plus N A H जो है ये आपका रिएक्शन देगा, ये कहलाएगा Hofmann bromamide, bromamide degradation, degradation reaction, ठीक है, ये आपकी यहाँ पर रिएक्शन होगी और प्रोडक्ट में जो बनेगा वो आपका क्या बन जाएगा, यहाँ से C H three C H two N H two, ठीक है। सो यहाँ पर जो है, यहाँ पर आपका जितने कार्बन एटम्स होंगे उससे एक कम कार्बन एटम्स का क्या बनेगा, amine. So this is the amide, और एमाइड से जो है एन माइनस वन, अगर ये एन कार्बन एटम्स का होता है तो यहाँ N minus one carbon atoms का जो है अमीन बनता है, ठीक है। So this is the amine, और ये कौन सा हो जाएगा, इथेनामीन हो जाएगा, ठीक है। दो कार्बन एटम्स मतलब इथेनामीन जो है, this is the compound B. ये जो रिएक्शन है B R two plus four moles of N A H लगते हैं, ठीक है, और जो साइड प्रोडक्ट बनता है वो आपका क्या हो जाएगा इसमें, N A two C O three, ठीक है, और two moles of N A B R plus two moles of H two O, ठीक है। So this is the B, ठीक है, ये आपका जो है ये बी हो गया। अब इसकी रिएक्शन जो है हमको करनी है, तो अग, अगर आगे हम देखें तो क्या दिया गया है, the acid catalysed addition of a valeraldehyde to compound B yields compound C, ठीक है। valeraldehyde की रिएक्शन जो है आ, करा देते हैं, ठीक है, which is well known as a Schiff base, what is the structure of compound B and C, ठीक है। सो valeraldehyde जो है उसकी रिएक्शन हम लोग यहाँ पर जो है कराएंगे, ठीक है। वेलर क्या valeraldehyde जो है ये आपका कितने कार्बन एटम्स का होता है, ये आपका हो जाएगा, यहाँ पर हम रिएक्शन कराते हैं, ठीक है, ये हो गया आपका यहाँ पर C H three C H two C H two और ये C double bond O H ठीक है this is the valeraldehyde ठीक है, ये क्या हो जाएगा? ठीक है, ये आपका जो है चार कार्बन एटम्स का एल्डिहाइड ठीक है। सो होता क्या है कि यहाँ से आपका ये ऑक्सीजन और दो हाइड्रोजन ये। सो यहाँ से वाटर मॉलिक्यूल जो है ये आपका निकल जाता है। सो इट विल फॉर्म मैं डायरेक्ट यहाँ पर प्रोडक्ट लिख रहा हूँ Schiff base बनता है, ठीक है। सो यहाँ पर आ जाएगा C S three C H two N double bond C H C H two C H two और सी एच थ्री ठीक है। This is the well known जो है uh, आपका Schiff base है, ठीक है, जिसको हम लोग जानते हैं मतलब ये Schiff base आपका बन गया। This is the product C ठीक है। तो हमारा जो है प्रोडक्ट सी भी मिल गया, हमें बी भी मिल रहा है। तो हमको देखना है कि कौन सा सही है हमारा ऑप्शन में से। तो C H three C H two N H two जो है पहला बन रहा था मतलब बी और C H three C H two C H two C H three C H two C H two C H double bond N C H two C H three मतलब ऑप्शन नंबर वन जो है ये हमारा बिल्कुल प्रोडक्ट बी और प्रोडक्ट सी से मैच कर रहा है। So option one is the correct answer ठीक है? Thank you.
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET I I T JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।